मैं हूँ अमीश देव गंट और आप देख रहे हैं वीकेंड का सबसे भरोचमन कारिकरम ये देश है मारा पीडिये के आगे आगे आपको लगता है हिंदुत्व का दाओ फेल हो गया यही दिक्कत है कि भारती जन्ता पार्टी पूरे समय चुनाव में मंगलसुत पर बात की जो पहली फेल हुआ दूसरी फेल हुआ तीसरे चुनाव लड़ा तो तीसरी फेल हुआ कहता है कि मैं पास हो गया हूँ जो लोग राम मंदिर को कल तक बेकार बोल रहे थे सनातन समाप्ति की बात कर रहे थे आज वो भी जैशी राम बोल रहे तो मुझे लगता है रोम रोप करने वाले राम राम करने लगे है पी-एम चुनाव नहीं आ रहे है योट्याथा चुनाव हरा है जातियों में बटा हुआ हिंदू समाप्ति क्यों हरे एक सेकिड रोप की देश के हिंदुवने नकारा आपको इसी चुनाब में का जा रहा था कि गैनिडेट बैनिडेट मद देखिये लेकिन देखिये मोदू को कौन हरा सकता है इसलिए वहाँ पर तो जोट जिहा दो और दूसरी तरफ मतनब एक जगा मत काटो एक जगा एक जगा में भी सो जगा काटो आप देख रहे हैं ये देश है हमारा अमेश देव गन के साथ नमस्कार विवर्स मैं हूँ अमीश देव गंद और आप देख रहे हैं वीकेंड का सबसे भरोचमन कारिकरम ये देश है मारा देश के राजनेतिक एतिहास में शायद ये पहली बार हुआ होगा कि एक गड़बंदन या यू कहें कि प्री पोल अलाइंस ने को जनता ने सरकार बनाने का मेंडेट दिया इसके बावजूद समुचा का समुचा विपक्ष कई दिनों तक नरेटिव बनाने में जुटा रहा कि नैतिक जिम्मेदारी लेते हुए उस गड़बंदन के नेता नरेंद मोदी को इस्तीफा दे देना चाहिए एंडिय गड़बंदन तूट जाएगा सरकार नहीं चल पाएगी ये ब्रम फैलाने की भी भरपूर कोशिश की गई लेकिन इन तमाम सियासी विवधान के बीच मोदी सरकार के 3.0 की तस्वीर देश के सामने साफ हो गई नितीश कुमार से लेकर चंदरबाबू नाइडू तक एंडिय के तमाम सयोगिदलों ने ये खुल कर कह दिया कि उन्हें प्रधान मंत्री नरेंद मोदी की लीडर्स्टिप पर अटूस अटूट विश्वास है भरोसा है और इसके बाद प्यम मोदी ने भी विपक्ष के खिलाफ खुल कर बैटिंग की और कहा मुझे लगा था कि चुनावीन रतीजो के बाद विपक्ष की अर्थी विपक्ष इवियम की अर्थी निकालेगा लेकिन चार जून की शाम होते होते इनके मुँपर ताले लग गए पियम मोदी ने ये भी कहा कि इंडिया गटबंदन के लोग पहले धीरे धीरे डूब रहे थे लेकिन अब और तेजी से डूबने वाले है लेकिन आज कुछ बड़े सवालों का जवाब तलाशने बहुत आवशक है क्योंकि राम लला का भव्वे मंदिर बनने के बावजूद अयोध्या की सीड बीजे पी क्यों हार गई तो क्या इसके पीछे पीड़े का एक बड़ा फैक्टर काम कर गया आकिर महराश से लेकर पश्यम बंगाल तक बीजे पी उमीद के मुताबिक नतीजे क्यो तुम मैंने किसी को पूछा यार यह तो ठीक है आकड़े वागड़े तो मुझे यह बताओ कि इवीएम जिंदा है कि मर गया लगा सार इवीएम को गालिज देना लेकिन चार जुन शाम आते आते उनको ताले लग गए इवीएम ने उनको चुप कर दिया इलेक्शन कमिशन के काम में रुकावाट आये इसके लिए सुप्रिम कौट के दरवाजे खट-खट आये गए मैं दुनिया में ढोल पीट रहा हूँ कि हम मदर अप डेमोक्रेसी हैं और ये दुनिया में जाकर बता रहे हैं नहीं नहीं हमारे देश में डेमोक्रेसी हैं कोई नहीं को मोदी बैठ गया है और चाय बैठने वाला यहां पहुँच कैसे गया कुछ तो गड़बड़ की होगी 1962 के बाद पहली बार कोई राजनेता लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने जा रहा है और नरेंद्र मोदी ने आज इस तरफ अपने कदम बढ़ा दिये हारतिय जनतापार्टी के संसदिय दल के देता यों यंडिये के संसदिय दल के नेता वो लोग शभा के नेता के रूप में मानि नरेंद्र मोदी जी के नाम का प्रस्ताव करता है श्रीमान नरेंद्र मोदी जी के नाम का प्रस्ताव रखा है इसका मैं मन से समर्थन करता हूं और आपके नित्र तुम्हें सब लोग काम करेंगे इस दौरान प्रधान मंत्री मोदी ने विपक्ष पर जम कर प्रहार किया कि योजना बर्च तरीके से देश को हिंसा की आग मैं जोकने क्या भाशा बयान दिये जाए यहां इखटे होना यहां पहुंचना यहां करना देश के लोकों को बाट्डे का प्रयास किया अरे चुनावे के ऐसा लोकोत सब होता है कि ज्यादा से ज्यादा लोकों को हम जोड़े तोड़ने के लिए नहीं होता है और आपने देखा दो दिन कैसा चला जैसे हम तो हार चुके हैं लेकिन देश वासी जानते हैं कि नहम हारे थे नहम हारे हैं हम विजय को पचाना जानते हैं उधर चुनाव के नतीजों पर अभी भी माथा पच्ची जारी है आरोप है कि प्लैनिंग के तहट हिंदूओं को जातियों में बाटा गया और मुस्लिमों को एक जुट रहकर एक मुष्ट वोट देने को कहा गया एक साथ होके वोटो का जहाद करो क्योंकि हम सिर्फ वोटो का जहाद कर सकते हैं और इस संगी सरकार को भगाने का काम कर सकते हैं एलेक्शन में कंडिडेट नहीं देखा जा सकता एलेक्शन में आपको दिल्ली सरकार को देखना होगा लेकिन आज का सबसे बड़ा सवाल ये है कि 2024 का जनादेश क्या संदेश लेकर आया है और सवाल ये भी कि 2024 के बाद से देश की सियासत की दशा और दिशा क्या होने वाली है तो 2024 में नरेंद्र मोदी की वापसी हो रही है लेकिन बहस के मुद्ध क्या है क्या पीडिये के आगे हिंदुत्व का दाओं फेल हो गया है ये बड़ा सवाल है आज का और ये बहस का मुद्ध है वोट जिहाद की अपील चुनाव का टर्निंग पॉइंट बनी क्या इस चुनाव के अंदर और मोदी थी पॉइंटों में करे और बड़े फैस प्ले क्या जारी रहेंगे और चौथा बड़ा मुद्ध नतीजों के बाद क्या इवियम की अर्थी निकलने से बच गई जो प्रधानमंती नरेंद बोदी ने बोला क्योंकि हाई इवियम बाई इवियम बार बार इवियम पे जो ठीक ना फोड़ा जा रहा था शायद वो अब टाटा बाई-बाई हो जाएगा और मेरे साथ बात करने के लिए बड़े प्रभावी लोग है मेरे साथ सत्त को एक बड़ा बड़ा लाब मिला है उत्तर प्रधेश के लोकसभा चुनाव के अंदर विवेक शिर्वास्तव है नेता लेफ्ट के और मेरे साथ स्वामी धिपांकर भी है अध्यात्विक गुरू है उनका भी अभिनंदन है तो सबसे पहले डॉक्टर भधरिया शुरुवात आप इसे कर लेते हैं तो पीडिये के आगे आगे आपको लगता है हिंदुत्प का दाओ फेल हो गया हम समाजवादी लोग हमेशा से समाज में जो लोग रह रहे हैं उनकी चिंता करते हैं समाज के अंदर में युवा है छात्र है महलाएं हैं किसान है आम आदमी है और वो परिशानी उसकिस बास से होती है उनको परिशानी होती है महंगाई से बेरोजगारी से समाजिक की बात करेंगे और उनको रोजगार दिलाने की बात करेंगे हम इसको लेके जंता के बीच में रहें और आपने देखा प्रहुराम का आश्रवाद भी किसको मिला समाजवादियों को मिला क्योंकि प्रहुराम भी यही चाहते हैं कि हमारे बच्चों के बारे में जो बात कर रह है उनके साथ प्रवु राम खड़े दिखाए देंगे रामिश्वरम में भी हम जीते नासिक में भी हम जीते अयोद्या में भी हम जीते यह समाजवादी के इसलिए जीती है इंडिया गडबंदन क्योंकि वह भगवान प्रवु समझ गए हैं कि यही वो लोग हैं जो हमारे ब हिंदुत के लिए बी पीडिय ऐसा नहीं नहीं पीडिय तो सब के लिए है आप बाट को है यही दिक्कत就到 कर ताटी पूरे समें में चुनाओं में ऌख करते ही मंगल पसुत में बात कि मीड़ ऐ देख फैसी में पिर पाकिस्ता पे पो में पर कि इस ओंगे बावरी ताला प्रेकिश की है आप इस वोड मांगें आपने जंता के मुद्धों सिर्ष इंता ने आप प्रधान मंत्री ने बड़ी बात बोली मैं पढ़के सुना देता हूं जो प्रधान मंत्री ने बोला ना हम हारे थे ना हम हारे हैं लेकिन जीत पचाना हमें आता है प्रधान मंत्री ने बोला हमारी जीत की कोक से उन्माद पैदा नहीं होता हारे वे लोगों का उपहास होडाना हमारे संसकार में नहीं है बीते पांच दिन बीते चार दिन से ऐसाच लग रहा है कि एंडिये तो हार गया है चुनाव और इंडिया आलाइंस चुनाव जीत गया है यह सवाल मेरा आप दोनों एंडिये पार्टनर से हैं पहले शेजाद पुनवला आप देखे मैं उस माटी का वरिक्ष नहीं जिसे नदियों ने सीचा है बंजर माटी में पलकर भी मैंने मृत्यू से जीवन को खीचा है और मैं रेत में नहीं बलकि पत्थर पर वो लकीर बन चुका हूँ चाहे जितना भी प्रयास कर ले यह यह मोधी को नहीं रोक पाए और एक साथ आने के बाद भी यह ठक चुके हैं अब बोलते हैं कि हम इंडी इंडी कर रहे हैं पर यह जब से एक साथ आये हैं उसके बाद इंडी इंडी बोलना बंद कर दिया है एलोपी का नाम घोशित करते हैं कॉंगर्स पार्टी वाले कहते हैं कि राहूल गांदी एलोपी होंगे अखिलेश वाखिलेश को भूल जाइए अच्छा इनकी इंडी अलाइंस की मीटिंग में ना उद्धर ठाकरे पहुंचे हैं ना अनुमान बेनिवाल पहुंचे हैं और बता दीजे अनुराग भदोरिया जी चलिए अच्छा है कि अब मूदी है तो मुम्किन है जो लोग राम मंदिर को कल तक बेकार बोल रहे थे स अच्छा है कि आपको पता होगा कि एक स्टूडेंट है जिसको हमेशा 100 में से 100 मिलता था इस बार भी इनुवर्सिटी टॉप किया है केवल 90 मार्क्स आ चुके हैं तो थोड़ा मायूस महसूस करता है और जो हर बात फेल होता है उसे पासिंग मार्स में मिलते हैं तो वो इत पाई चुके हैं पर उच्छिन का भूमत नहीं आया है नहीं पाई हो नहीं पाई हो इंडिया अलाइस का भूमत नहीं पाई हो आपकी जप्तनाइगी बोलेगा इन्होंने का चार्सों अखिलेजी ने का 79 मिली 37 मतलब 42 नहीं मिला कौन आ रहा बीजेपी 17 अच्छा वा वा 22 सीटे आई हैं हमारी सेटी साई है और टंक योगी चुर्ण बोलेगा उसे वा देखे बीच में मत रोलिए हो आप तो 80 के 80 जितने मारे थे और आप 32 पे रह गए अमीज जी आपने ये सुरुआत में रूल समझा थे देखे कुछ स्टूरेंट्स है वो रूल मानते ही नहीं अच्छा इन्होंने बात की कि सामाजिक न्याहे के लिए हम लोग लड़ाए लड़ते हैं आपको पता है कि ये तमिल नाडू में हमारा दस फीसद वोट बढ़ने के बावजूद भी एक बकरी के गले पर अन्ना मलाई की तस्वीर दाल कर उसका कतल कर दिया गया एक अन्ना मलाई के साथ मतलब बकरी को आगे रखके उनकी तस्वीर लगा के उनकी गर्दन काटना वो तस्वीर इस समय मैं चाहता हूं जड़ा दिखाई जाए वीडियो वाल्ड पर वो तस्वीर और हमारे वीवोस को पर दिखाई जाए मतलब क्या मतलब क्या दिखाने की पुझाओ आदमी ने किया इम्मेचोर है इस ने किया है इसा हो गया वैसा हो इतनी डिबेट्स हमने करी अन्ना मलाइक आज कहां खड़े है बीजेपी कहां खड़ी है तमिल नाडू में किया हुआ उस ने लिए किस ने आपके अंचा की गरदन को आगे रख के बकरी को काटा है दो ने कौन हैं बताइए कौन है ने किसी तरह का हर हैं इंडिया से जोड़ दोगे अब मुझे सब्सक्राइब करने लगे हैं सब्सक्राइब करने लगे हैं इंडिये बोल दिया लेकिन पॉइंट यह है कि इस टाइल पॉलिटिक्स जिसमें साहरनपुर में हमने देखा किस तरह का हुर्दंग मचा हमने देखा कि अन्ना मर्राई की तस्वीर लगा कर बकरी की घरदन काटी जा रही है यह नेरेटिव क्या है और प्रधान मंतिरी ने ब जो नफरत के बाजार को मिटाने वाला था खामोश मैटा इंडुस्तान में जो पहली फेल हुआ दूसरी फेल हुआ तीसरा चुनाओ लड़ा तो तीसरी फेल हुआ कहता है कि मैं पास हो गया हूँ 99 नंबर आ गए मुझे 388 सीट लड़े कॉंग्रेस अकेले लेकि 99 सीट जी इसके दल 292 गए ठीक है ये बात सही है कि हमने 400 काकडा रखा था जीवन में लक्ष महान रखने चाहिए उचाईयां महान चड़ने की रखने चाहिए नहीं चड़ता है कोई बात नहीं हिंदुस्तान कभी न कभी वह उचाई देगा अगर काम अच्छा बहतर करके आएंगे लोगों के लिए योजनाएं बनाएंगे और जनता की सेवा करेंगे जो नरिंद्र मोदी जी ने आज एंडिये की बैठक में कहा है तो आने वाले चुनाओं में भारत में एंडिये का भविश्च मेसा प्रबल रहेगा लेकिन अगर राहुल गांदी मुह से बोलेंगे कि मह प्रबत की दुकान है और सड़क पर नफर फैलता रहेगा जेहाद का सब्द गुंजता रहेगा तो इसका जवाब भी बहुत अच्छी तरीके से दिया जाएगा भारत जोड़ने वाला व्यक्ति आखिर खामोश क्यों है कड्या कुमारी से लेकर करके कश्मीर तक का सेक्लो पाटी तो बचा क्या तो इसका मतलब राम मंदिर तो कोई मुद्दा नहीं ते और क्या क्यों यात्राओं की बात चल रही है आप तो खुद भिक्षा यात्रा निकाल रहे थे क्या हुआ निकाल रहे हैं जारी है चोड़ा ने पहले तो सभी को जितने दुरंदर जीत कर अनंत शुब कामना है भारत के भविषय के लिए उज्वल भविषय के लिए काम करें मेरी यही शुब कामना है मैं पहला शब्द अन्ना मलई पर कहना चाहता हूं दाता दिल दोगा देखकर वो वियक्ति भी समाज के बीच में था जोड रहा था भले ही हमसे उत्तर पर दे देश में सुईकारे नहीं होनी चाहिए जो लोग मौन हैं तो मुझे दिनकर की वो पंक्ति याद आती है गुना उनके भी लिखे जाएंगे जो तठस्त और मौन रहे हैं अब मैं बात कहना चाहता हूं आयोध्या की जहां तक लोग चर्चा कर रहे हैं क्या योध्या हारे नीसंद है मैं समस्ता हूं कि पीएम चुनाव नहीं आ रहे है योध्या का चुनाव हारा है जातियों में बटा हुआ हिंदू समाच मैंने एक political leader का बयान सुना कहते हैं कि vote जहाद करो एक मुलाना कहते हैं कि candidate मत देखो सिर्फ एक मुझ्ट होकर vote डालो डालिये सर जैसा डालना है सो डालिये मगर फिर इन लोगों को क्यों बाट रहे हैं इनको क्यों बता रहे हो जाट गूजर बनिया यादो ब्रामण बनिया इन्हें क्यों बता रहो अरे जाती होती तो देना पड़ेगा वो पहली बार बोल रहे हैं अमीश इन्हें बाटो अगर कोई जोडने की आ गई जहां जीते हैं मेरा मेरा मानना सिर्फ इतना है पिछले 600 दिनों से मैं आप आपसे बात कर रहा हूं पिछले 600 दिनों से मैंने मात्र इतना किया 87 लाग लोगों को जोडा और कहा कि जातियों में ना बटकर आप युनाइट रहें एक रहें सनातनी रहें क्या सनातनी होना गुना है गुना है जिनको जोडा सबागो दे दिया और जब गुना नहीं गुझा आज जीवन में पहल आस हुआ इस बात का कि चार लोग 40 बाते और 400 अफवा है कितनों पर ध्यान दोगे पार्थ अपना लक्षा देखो और अपना लक्षा बहुत क्लियर है अगर अगर आप सब को कहते हो कि जातियों में ना बटकर एक हो और सब समान रूप से जीए सब को समान अधिकार हो तो वो हमारे भाईयों की नजरों में बुना है अगर आप कहें कि उच नीच कीजे छोटा बड़ा कीजे वो आपके लिए सही है अरे जब जोडने की बात कर रहा हूं जोडने पर तो एक हो यार अमीश बाबू भगवान कृष्ण ने कहा था कि किसी भी क्रांतिकारी विचार क तो पूर्ण होने में टाइम लगता है शुरू में लोग ऐसा ही करते हैं अप मानित ही करते हैं और कल को जब कल को जब इस विचार का और होगा इन जैसे लोगों का तबस पिखल जाएगा श्याच्जान करेंगे ने विवेक शोड़ो यार जित्रफूट हार बगवान राम के सारे दीटों में आप जिटे गाप जिवाब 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 कर दोड़ा है वो कि देश के हिंदुएं नका रहा आपको आपके भगवाधारियों को नका रहा इनको नका रहा और हंग पार्लियमेंट है यह चीख अपने जितना भड़ास्ता निकाल दिया कि और कुछ निकालना फिर मैं अपने जवाब पर आरंब कर दोड़ाएं अब मैं बोल दू ती सेकेंड बोल दूब आप दोनों की सहमती हो किसी विशाइपर तो तो ती सेकंड बोल दूब कर दूब कर ऄफने ड्रामा तो कर यह को एखर देखने नरी में जन्ता ने आपको JNU कैंटी छोड़के बाहर कर दिया एक सब जगे से बाहर कर दिया है को लेफ्ट ने कहा रखाया आप लेफ्ट कहीं पर नहीं अब अपनी बात रखी आप सब से पहले तो एक सेटी पर बताईए कि ओड़िशा में पूरी है कौन जीता वहां पर और बताईए कि उत्राखण में केदारनाथ है कौन जीता वहां पर बताईए बताएंगे नहीं और मैं आप परदान मंदरी ने जैश्री नांद देना बंद कर दिया परदान मंदरी ने बोलिए त्रिपूरा में माच त्रिपूरा सुंदरी का मंदर है कौन जीता वहाँ पर जवाब नहीं देंगे और मैं इसे सिर्फ दो सवाइब पूचा जाता हूँ अब असाम में भी जीते हैं वहाँ पर कामाख्या देवी का मंदर है पर तो मैं पूचा जाता हूँ इनसे इन्होंने कहा रहे हैं यह वो लोग है जो कहते है धर्म हफीम है अब बताइए समाजवादी प्रश्टबूमी के नेता राम मंदर को बेकार बोलते है राम गोपाल य एक्सेप्ट कर लिया ना के इसला है इसले को यह विद्ध्या संद्रें फिर्डा अब जवब दूंभाया जाब टूंशने सुनिए जीए आप जवाब सुझी, आप कह रहे हैं कि क्योंकि एक सीट में इनों ने जीत पाली और 37 सीट जीत गए तो इसका मतलब की पूरा का पूरा हिंदू समाज आ गया और जिस लोग ने हैं है है हम सब्सक्राइब से एक साफ सब्सक्राइब आपने बोला कि बीजेपी ने हरा दिया है आप इने तो आप बोला बीजेपी आप ने आप ने बोला है यह कहते हैं कि हम सब्जेगे हार गए पता है आपको कॉंग्रिस पार्टी को 14 राज्यों में 0 seat मिली है hara में हमारी सरकार बहुत हैं एक और ंभी सब्सक्राइब को सबसंटू किया थे तो चछुना ओ लड़ रहे थे तो कहते थे साव मोदी सरकार भाजपा सरकार मोदी सरकार अटेशिक नामी नियले या चुछ या ईब बहुत आची बहुत आप versucht पीछे क्या लिखा है किया लिखा पीछे मोधी सरकार 3 पॉइंट ओ ने यह तो पुद्धान मुंत्री बनने के बाद है अब अब सुनो अच्छे यह बताइए यह जो एंडिय सरकार है यह मोधी जी के नित्रित में एंडिय की सरकार है अब जाओ ताली किया कहरे हैं किया अब है अनुराग बजोरिया साब ने क्या करा उन्होंने एंडिय की सरकार पर तालीब हो जा दी जबकि इंडिया लाइस के यह एंडिया सरकार बंदे पर ताली बजा रहे हैं मतब कमाल हो गया है एंडिया सरकार बंजने पर ताली बजा रहे हैं कमाल कर रहे हैं पॉजिशन पार्टी एक बहुत बड़ा यूट्यूबर है उसकी वीडियो को कहीं नगाई प्रमोट करियों चीजे करिये जो कि एक सर्फ प्रपोगेंड़ क्रिए डिक्टेटर्शिप का और वह बहुत वह जुड़े हुएं आइंसी से और वह आइंसी के नेता हर्श्मद यह अपका कहना है यह पॉइंट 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 कर प्रेस कान्फरेंस में यह चीज बोली थी इस बार दो सोपंचानबे सीट आने वाली है तो वह 295 सीट कहां है जीती तो बीजेपी सरकार इस देश में जो आर्थिक रूप में पिछड़े लोग थे उनको भी 10% आरक्षन दिया तो सवाल नहीं होता है दूसरा पॉइंट भारती जनता पार्टी की सरकार ने जो लंबे समय से महीला आरक्षन विध्यक लंबित पड़ा था कॉंग्रेस उसको तरह तरह की पेच में फ की तमाम महीलाओं के लिए 33% संसद विधान सभा में जाने के लिए दिया तो जो पार्टी आरक्षन दे रही हो वो पार्टी आरक्षन कैसे खत्म कर सकती है पहला point, दूसरा point है, इस बच्ची का एक सवाल है, कि Congress, आपका सवाल है न, कि Congress ने कहा कि 75 प्रतीशत या आरक्षन बढ़ाएंगे, हमारी बिहार में सरकार है, सरकार ने जातीगत सर्वे कराया और 10 प्रतीशत आरक्षन अती पिछड़े वर्ग के लिए बढ़ाया, Congress की सरकार हिमाचल प्रदेश में है, Congress की सरकार करनाटक में है, Congress की सरकार तेलंगाना में है, मैं पूछना चाहता हूँ Congress पार्टीश से, कब वहां आती पिछड़े का 10 प्रतीशत आरक्षन बढ़ाएंगा जिस पे पिछड़ा दले तो अलब संक्यत थी, और हिंदूों को डिवाइड करने में कामियाब रहे, क्योंकि मैंने तीर स्थलों के नाम स्वामी जी को बताए, रामेशोरम क्या वहां भी PDA था, नासिक वहां भी PDA था, चित्रकूट भगवान राम की मुवी वहां भी PDA आयोध्या वहां भी PDA था, नहीं, डेवलप्मेंट की बात थी, मैं आयोध्या गया, वारण असी आपके चैनल के माध्यम से गया, उसके पहले 7-8 मैं जिलों में पूरी उत्रप्रदेश के घूम करके आया, अगर आप बाहर के बिजनसमेन को ला करके, आयोध्या की दुका आपकी लॉजिकल बात है, लेकिन एक बात ये भी तो सच है कि एक तरफ अपील करी जा रही थी, जो नौमानी साप ने अपील करी महाराश्टर के अंदर, और जो एक नेत्री ने अपील करी उत्रप्रदेश के अंदर की वोट जिहाद होना चाहिए, एक तरफ तो आप अप अपील करें कि एक मुष्ट होके आप वोट डाली है, यही आप ही के अलाइस पार्टनर्स के लिए, और दूसरी तरफ कहरें कि आप पिछड़ा, दलित, ठाकुर, भ्हमन, सैनी, शाक्या, मौर्या, बनिया, इन सब में डिवाइड होके वोट डाली है, क्या मैं आपको उत् ब्रदेश के लिए रफ पर लेकि वोट डाली है, राज्पर नाज है, और दूसरी तरफ इसी उत्पर इरफ चुनाब वोट में काहा जा रहा था, कैंडिए-ट बैडिडेट, मदेखिए, लगिन देखिए, मोधि को कौन हरा सकता है, इसलिए वहां पर तो वोट जिहाद हो और दूसरी तरफ, मतलब एक जगा मत काटो, एक जगा, एक जगा में भी सौ जगा काटो, एक जगा में भी सौ जगा काटो, और फिर अपनी पोलिटिकल गेम बना दो, उसमें क्या कहना चाते हैं, पहली चीज़ देखिए, यह हुआ की नहीं हुआ, आप सुरिए, बहुत कु लेकिन यह चीज़ें रेटरिक में होती हैं, घलत हैं, लेकिन में मुद्दा इस देश की जनता बड़ी समझदार है, इस देश की जनता ने वोट दिया, इस देश की जनता बहुत समझदार है, नोमानी जी की बात आपने सुनवाई, इसी डिबेट के तगरीवन 10-15-20 घर घर जाकर के जमातों ने काम किया, एक मरा हुआ शब्द आपने उनके विरोध में बोलते सुना, आपने लोगों को जोडने का काम किया, तो भगवा, भगवाधारी, पचास चीज, सनातन का उन्मूलन, हमारा गटबंदनी सनातन के खात्मे के लिए हुआ, हमें आपकी अगर बात सनातन पर भगवा पर आएगी, मैं तो जीवन्त खड़ा हूं, मरेवे सादू भी बोलेंगे, याद रखना, और मुझे बोल, मैं जानता हूं, मैं जानता हूं, आपके सनातन में शंक्राचारियां है, जिनों ने कहा कि राम मंदिर को कि राम प्रतिष्ठा कराम इनों ने कहा कि मैं वहां जाके क्या हूं, मोधी उधाटल करेगा, और मैं ताली बनाऊँगा, अमीश, अप्मान किया आप ले शंक्राचारियां का, कि रोचक क्या जानते हैं, पुर्जे शोर करते हैं मशीन के खराब होने पर, जुबान शोर करती हैं, अकल के खराब आप सब अकलमंद हैं, सुनिये, सुनिये, यार गजवे आप लिए बोलने मी दोगे तुम, अपनी फाइदे के लिए आपने शंक्राचारिया का अप्मान किया, बोट के लिए किया, यह क्या तरीका है, अगला आदमी, अगला आदमी, मुझसे वो व्यक्ती इस बारे में चर्चा कर रहा है, जिसे धरम का ध्या नहीं पता, और अरे एक सब्सक्राइब, अगला नहीं हूँ, जब आपका जब आपका धरम में विश्वास ही नहीं है, तो कहा है आप चक्क्राइब, पैठी, एक से, एक से, एक से, बुज़ो, त उखेए है, वो मुझे यह कहेdogs, कि मैं क्या व missesा पर इतना सा शरम बचा है, आप हंदू बेल्ट में हार गए हंदू बेल्ट में यह बारबरका जारा है", जिसके लिए आपने बहुत कुछ करा उस बेल्ट में आप शायरा है, ये निरिक, ये बोला है आपको बहलमें, आपक बल्कटू और टो और पर नहीं दुझे हंगें, लिए खाल और भाघी कर दोकरी नहीं, उ Only Twoba, गई दोक्रणागें मुझे बताई ये डोपी पहन के मस्जिद में इफ्तार में जाते हैं तब कामरा ठीक होता है और द्वार का में अगर कोई चल रहे हैं यदू अंशी देख रहे हैं यदू अब आप शांत रही हैं और मैं से वितना जाता हो देख्यए अब आपने चल रहे हैं कि अगर प्बढ़ इनके मन मैं विशीला जह ही अगर एगर सॉलद सेः तो रहा है और अगर ये लोग असाम में जहां पर मुस्लिम बाउल है तो क्या इसलाम की हार बोलेंगे आप आफ यहां नाफ है तो नहीं दूसिने डाल दिया तो मैंने स्विकाल dhya वरना मेरी विचारधारा इससे नाव बना का विडियो है अब पता ये कि जैसी लुब रहे रहे तो जुब कर दिया फिर वी चिलारे है अन्रॉट कर दिया पिर बिचलारे था ये जर्शा जलाने अनुराग मेरा प्रस्ट नहीं है देखे हिंदु हारा हिंदुत हारा इस बात लेकिन एवियम तो फाइनली जीत गई अब एवियम की अर्थी तो नहीं निकालेंगे चार गंदो बर मैं बोलनू बताईए अब बोलनू सवाल सवाल देखे मैं मुझे दीजेगा क्यों कि आपक दूसरा आपने कहा कि देश के अंदर में हम कह रहें कि हम अध्या जीते बार बार कह रहें हिंदु हार गया अरे प्रभू हम तो बोली नहीं हम तो जब से आए तो यहीं बोला है कि हिंदुस्तान जीता है हमने कहा कि हिंदुस्तान की जनता जीती है उत्तर प्रदेश में ज जनता को सुन तो लिए अरे फिर आगए देखो यां मैं आपसी बात कहूं कि निका होगे आपके डिवेट छोड़के नहीं जाओंगा आपकी तरह पीट दिखा के भागने लगा पीट नहीं दिखाता हूं जो आप भागने लगें अभी पीट नहीं दिखाता हूं अभी आप अपने जारी हूँ पहाओ रहा हूँ आप मैं जा रहा हूं अमी जी से जाखल दो किडिया है कि सες अ हपने करे भूओ कि तिशोच जी और यहां उन्यग मैं जिग्हां समां एक उत्व कशल देखे सबूंखे्राइदे कई आपको अज़ी में खिलाएंगे और भी में कहता हूं समाज के अंदर में जहां एब्याइम गड़बड़ी होगी आब आज उठाई जाएगी चुनाया अगर गड़बड़ी करेगा आज उठाए जाएगी अन्याई के खिलाब आज उठाएंगे उठाते रहेंगे ऐसा नहीं होगा हम जीते हैं हार हैं अन्याई होगा आज उठेगा ओके ओके इवें पर पर अन्ना मला के आवाज नियुक्ति वहां पर आवाज नहीं उठी इसकी है एक सिकिन मैं बिल्कुल आपको मौका दे रहा हूं लेकिन लेकिन कुछ प्रश्टन है जो कि बहुत इंपॉर्टन ह 240 सीट हमने आपको दी बन नेशन बन एक्षन पर यूसीजी रिजर्वेशन बन और महिला रिजर्वेशन विल पर क्या जब आप पार्टी की घडबंदन सरकार में यह फेसले मोधी सरकार ले पाएगी और यह नहीं ले पाएगी बेसिकली सवाल यह है कि कड़े और बड़े फैस्टे मोधी 3.2 कर पाएगा यह एक संश्यमन में लोगों के आ गया है देखें ऐसा है कि NDA 1 और NDA 2 की जब सरकारे बनी उन्हीं सरकारों में 370 हटा उन्हीं सरकारों में 3 तलाक को हटाया गया यह NDA 3 की बात है उन्होंने बहुत स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछा है वन नेशन वन एलेक्शन पर आपको असपस्ट कर दूँ वन नेशन वन एलेक्शन पर पिछली सरकार ने पुर्वराष्ट पती रामनात कोविंद के अंतरगत एक नित्रित्त में कमिटी बनाई और हमारी पाटी ने डिटेल रिपोर्ट दे करके कहा कि हम वन नेशन वन एलेक्शन के पक्च में हैं पॉइंट चुनाई देगे आपको अब आपने पूछा है यूसीसी पर यूसीसी पर हम सैध्धानतिक रूप में सहमत हैं लेकिन हमने ये कहा है कि सभी स्टेक होल्डर से इस पर चर्चा की जाए इस पर बात की जाए महीला अरक्षन पर हम सुनिए महीला अरक्षन पर हमारी पहली पार्टी है जंता दिल यूनाइटेड जिसने बिहार में महीलाओं को नौकरी में 35 प्रतीशत आरक्षन दिया था और सबसे पहली बार देश में पंचाइती राज में 50 प्रतीशत आरक्षन दिया था और मोधी सरकार ने महिलाओं को संसंद में और विधान समा में जाने के लिए 33% अतारक चिद दिया और कोई प्रश्ण है आपका मेरा आप सबसे सवाल है कि कई कांग्रेस की रहनीती क्या थी मुझे समझ मिली आया तो कि वहाँ पर कंपैरेजन जिसको जितने वोट मिलते हैं कैंडिडेट से कंपैरेजन होता है इसलिए बीजेपी रिकॉर्ड मतों से इंदौर की सीट जीत गई है मेरो-खुर्ड मतों सबसे थाए कि अड़ेश्ग सबसे अफ़ित रहा रह promotes को लाती होता है सब्सक्राइब नहुत רק Αerna ने और प्वेश्ग देखे अगर की कि अध्युर्त की सिचारी निया इनका मतलब यह कि अगनिवीर के पूरा खिलाफ है यह उनका स्टैंड है मैं पहली बार ऐसा देख रहा हूं कि एक रोचक बात कहूंगा कि सनातन पर सनातन के विरोध में हिंदुत्तु के विरोध में कोई भी देश का पक्ष और विपक्ष ना बोले अगर जब आप बोलते हो तो हम लोगों को कश्ट होता है और मैं एक बात आप लोगों से मैंने कब उट मांगा एर्विडेंस तो एविडेंस सं से हैने कब उट मांगा यह विडेंस दे को यह बौनट में को यह केसे थे मैं दो मिनेट में यहां से चला जाओंगा को यह के विदेंस देंगा बैंस चला है कब वोट बागा नाथ सब्सक्राइब कब वोट मांगा तो अमीश भाई ने उधारन दे अरो उधारन सुन लिया और अच्छल टेलिविजर में आप वोट मांगा आप देख बताईए तारीक बताईए समय बताईए मैं वीडियो फूटर कर दो आता हूं हमारी चाहे विचारदारा जो भी हो एक स्वामी जी को बार बार लगातार अपमानित करना यह लगता है कि इस प्रकार की संस्कृती दिखाती है कि किस प्रकार से आप लोग हिंदू समाज के प्रती घ्रिणा रखते कोई मौलाना होता तो मौलाना के साथ ऐसा वार नहीं किया क्यों अपमान कर रहा है सब यह हिंदू-Muslim स्वाथ करके मावल लाना चाते है अब आज कर आपने देखा होगा जब आप जनता का नहीं है तो हिंदू पर आ जा रहे हैं अनुराग बाभू कौन नहीं है अनुराग बाभू मैं आपके संवान वैसी करता हूं वेक्रिण वे तो वामन पंद कि ने भाब बलते हैं बिलकुल दबूत थी ज़ूट जोटे इस इस फार्टी किस क्या कम ने को थेसलीटेट किया है मैं उसी के साथ selloot कर avwh अभर भू जोट बोलते हैं तो ही किसी की बटिंगों किया ए्यां किया एडिर जोर से बताओ ब старे है को किया क्या अब इन्हों ने हमारे आगे का अजिंडा तो बता दिया आपने दो दिन से देखा है वीडियो जा रही है जहां पर कुछ महिल आएं कॉंग्रिस के दफ्तर पर जाकर पूछ रही एक लाक रुपे कब में लेंगे अब मुझे बताईए डेट बताईए अपनी सरक सब्सक्राइब कर दो देखे सवाल हमने कहा था अगर हमारी सरकार आएगी सरकार आईगी और कहां से देए कि सरकार आपको नहीं देंगे अचा देखे फिलाल आज के अडिशन में इतना ही लेकिन एक लाक रुपए कब देगी सफ़ाइब और कॉंग्रेस पार्टी जो महिला है उनके दफ्तर में पहुंची हुई है इसका ऐलान जल्दी करना पड़ेगा नहीं तो भीर बढ़ती जाएगी पॉइंट नमबर वन पॉइंट नमबर टू आयोध्या हारने का बीजेपी को चिंतन मन्थन करना पड़ेगा और जरूर क समनवाई जादा भेतर बनाना चाहिए यानि उसमें मदमस्त नहीं हो जाना चाहिए कि देखिए हमारे तो पहले 30 नमबर आते थे अब गलती से 90 आ गये हैं फिर 100 आ गये हैं तो हम 100 के उपर हम सोचेंगे सामने वाला जो है वो फेल हो गया है देखिए आपकी स्थिती आप से बहुत आगे है इसलिए अगर अपनी मेहनत को बरकरार नहीं रखेंगे तो कुछ नहीं होगा और दूसरा ये बात तो सत्य है और जनता जनारदन आपको भी समझ लेनी चाहिए कि हिंदुत्व के सामने पीडिये जीता है यानि पिछड़ा दलित और अल्वसक्यक का जो दाओ था वो जीता है कितना भी अब हिंदु हिंदुत्व कर लें लेकिन पीडिये का जब खेल आएगा तो हिंदुत्व हार ही जाएगा इसमें कोई दोराए नहीं है यूपी के लोग सबार रिजल्ट्स ने ये दिखाया है महराष्ट्र में भी ये देखने को मिला है फिला राज के कारेकर में तहीं आपको मेरा नमस्कार गुट नाइट थैंक यू सो मच और आपका बहुत बहुत धन्यवाद